हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ कोसी कैसे भरते हैं, कोसी की विधि क्या होती है वो ब्लॉग शेयर कर रही हूँ। तो ये देखिए, कोसी जो हम लोग भरते हैं तो हमारे जो ख़ानदानी कुम्हार होते हैं वो हमें कोसी के सारे जितने सारे यहाँ पे उसके वस्तु होते हैं वो हमें देने के लिए आते हैं। तो वो हर पूजा में, दिवाली में सारे मिट्टी के बर्तन वो हमें दे के जाते हैं। तो वो हमें देने आए थे, तो जितना जिसको चाहिए वो दे के जाते हैं और हम लोग ले लेते हैं। उसके बाद ये कोसी के जो आइटम है ये देखिए, यहाँ पर हमने इसको कुछ देर पानी में डाल दिया था पाँच दस मिनट के लिए, अच्छे से धो दिया था। और फिर धोने के बाद फिर यहाँ पे हमने आटा, हल्दी और पानी में हमने इसको घोल बना लिया था। और उसी में से चावल का आटा है यहाँ पे बता दूँ आपको, तो उसमें घोल बना के हमने यहाँ पे और इसको रंग रहे, कलर करना हम जैसे बोलते हैं हम इसको, क्योंकि कलर हम सादे से पूजा नहीं कर सकते हैं, तो ऐसे रख देंगे और धूप में रख देंगे तो ये अच्छे से सूख जाएगा और हमारा शाम तक पूजा होने के लिए तैयार हो जाएगा। और आज जो है छठ का है दिन है, तो उसी दिन हम ये सब इसको करके रख रहे हैं। और ये देखिए हमने यहाँ पे रख दिया है। और और कोसी की जो सामग्री है वो दो तरह की होती है, जैसे मतलब कोसी भरते हैं तो एक बरहिया होता है, एक चौबीसा होता है। तो चौबीसा में क्या होता है कि आपको हाथी, कलश और चौबीस दिया होता है, जो बड़ा और छोटा करके होता है। और बरहिया में होता है आ, कलश होता है, कहीं कहीं हाथी भी होता है और बारह दिया होता है। तो बारह दिया बड़े होते हैं और छोटे होते हैं, उसको मिला के हम बारह या चौबीस बोलते हैं। तो आगे आप भी वीडियो में देखिएगा। और यहाँ देखिए गन्ना जो है, गन्ना भी धो रहे हैं, सुखा रहे हैं करने के लिए। और जो मैं हाथ में जो लेके आ रही हूँ छठ करके, तो मेरे हाथ में वो लोटे में पानी है, वहीं से हम पानी लेकर आते हैं और पूजा करते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो हमने कलश रख दिया और कलश के अंदर में जो है हमने यहाँ भी अक्षत और ठेकुआ और पूरी जो है उसके अंदर हम रख देंगे कलश के अंदर में। उसके बाद बाकी के हम जो पूजा की जो सारी जो विधि हम स्टार्ट करेंगे। तो जो हम छठ जाने से पहले हमने यहाँ पे बेदी बनाया था, मिट्टी का बेदी बना के हम गए थे ताकि हमारे आने तक ये सूख जाए, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पे गीला है तो यहाँ पे हमने रख दिया है अनाज। और अनाज रखने का पेपर रख दिया है और पेपर के अब ऊपर अनाज रख दिया। अनाज में आप कुछ भी रख दीजिए, चाहे चावल चाहे गेहूँ कुछ भी रखेंगे। उसके बाद ही हम कलश रखेंगे। और कलश में क्या होता है कि पहले हम हाथी रखते हैं, जो सूर वाला हाथी मैंने आपको दिखाया था वो सूर वाला हाथी होता है। उसके बाद कलश रखते हैं। फिर कलश के अंदर में हम जो अक्षत हो गया, थोड़ा ठेकुआ, पूरी और उसके अंदर थोड़ा फ्रूट रख के कलश के अंदर रख देंगे। और उसके बाद जो है चार मुखी का दिया जलाते हैं, जो उसके ऊपर आप देख सकते हैं कि ढक्कन लगा हुआ है और उसके ऊपर दिया ये बना हुआ है, तो चार मुखी दिया होता है। उसके जो ढक कलश के ऊपर जो होता है लाल रंग का जो अलता का पात देख रहे हैं, अलता का पात रख के तब हम यहाँ पे दिया ऊपर रखते हैं, चार मुख वाला दिया रखते हैं। फिर उसके बाद क्या है, जो ये देख रहे हैं बड़े साइज का जो दिया है उसको हम लोग ढक्कन बोलते ढकनी बोलते हैं अपनी भाषा में। तो बड़ा दिया रख देंगे, उसके ऊपर अंदर जो है चावल का हमने बना हुआ, मेरे हाथ में जो प्लेट है थाली, उसके अंदर चावल, गुड़ और घी से बना हुआ टिकरी बोलते हैं, जिसको हम कचवनिया बोलते हैं। तो इसको भी हमने बना के रख दिया था, सूख गया है। तो जो बड़े वाले दिया है इसके अंदर में वो चावल का टिकरी रखेंगे, अक्षत रखेंगे, भीगा हुआ जो चना होता है अंकुरित उसको रखते हैं। उसके बाद जो लाल रंग का अलता का पात होता है वो रखते हैं। तो अब जब हम इसको सबको जब सेट कर देंगे उसके बाद में हम यहाँ पे रखेंगे पूरी, ठेकुआ और उसके बाद हम दिया रख के तब हम उस पर बत्ती लगा के तब जलाना होता है। तो ये होती है ऐसे यहाँ तक इसकी विधि। और उसके बाद देखिए जो पांच गन्ना होता है, पांच गन्ना को हमने अच्छे से इसको धो के साफ़ करके रख दिया है। वैसे तो छठ में सब कुछ बिल्कुल बहुत ही नियम से होता है। उसके बाद जो हम इस ईख को, पांचों ईख को एक यहाँ पे एक किसी कपड़े से बांधते हैं, तो कपड़ा बिल्कुल नया कोरा होना चाहिए। तो इस कपड़े में भी हम यहाँ पे ठेकुआ, पूरी, कोई फल, अक्षत और उसको लेके बांध के और फिर पांचों ईख को अच्छे से बांध देते हैं ताकि वो अच्छे से वहाँ पर बन जाए, सेट हो जाए। तो इसके लिए वहाँ पे करते हैं। और जैसे हमारा गमछा हमारे बिहार का फेमस गमछा होता है, तो उसी से हम सभी लोग ऐसे ज़्यादा करते हैं, उसी से हमने यहाँ पे बांध रखा है नया गमछा। आपको जाएंगे तो छठ के टाइम पे बहुत मिलता है और सब लोग यही ले, लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने यहाँ पे पूरा सेट करके रख दिया है अपने दिया, जो पूरा नीचे बड़ा दिया उसके ऊपर हमने अलता का पात और उसके अंदर में हमने कचवनिया जो चावल के आटे का टिकरी अच्छा चावल रखा, फिर उसके बाद हमने पूरी ठेकुआ, फिर हमने दिया रख दिया और दिया में बत्ती बना के हम यहाँ पे जला लेंगे। और मेरा जो कोशी है ये बारह बरहिया है और मेरे जो साइड में, मेरे दाहिने साइड में है, राइट साइड में, तो वो है चौबीसा है। तो यहाँ देखिए जो बड़ा जो दिया होता है वो भी मतलब चौबीस होता है और छोटा उसके ऊपर जो रखते हैं वो भी चौबीस होता है। और जो मेरा वाला है, मेरा बड़ा वाला जो दिया है वो बारह है, बारह, और उसके बाद जो छोटा दिया है वो भी बारह है। तो इस टाइप से बड़ा बरहिया हो गया। और इसमें कुछ ऐसा नहीं है, आपकी जैसी इच्छा है, आपको चौबीसा कोसी भरना है, बरहिया भरना है, इसमें आपकी इच्छा है, आपका जैसा मन वैसा भर सकते हैं। इसमें ऐसा कुछ नहीं है कि कैसा होना चाहिए, जैसी जिसकी इच्छा होती है, जैसे श्रद्धा होता है, वैसे लोग कोसी भरते हैं। और हाँ, आपको बता दूं कि कोसी जो है, कोसी कुछ लोग कोसी नहीं भी भरते हैं और कुछ लोग भरते हैं, जैसा जब मन करता है लोग भरते हैं। और कोसी भरने का ये होता है कि हमारे जो घर परिवार में सुख शांति संपन्न है, सब कुछ अन्न धन छठी मैया की कृपा से सब है, तो कोसी भरना अच्छा होता है। किसी का मन्नत माना मांगा होता है तो भरते हैं, कोई अपनी खुशी से भरता है, श्रद्धा से भरता है तो इसको भरते हैं। तो इस टाइप से कोसी भरने का कोई नियम नहीं है कि कोसी की मतलब कौन भरना चाहिए, कौन कोई भी भर सकता है। तो इस टाइप से यहाँ देखिए हमारा जो कोसी है पूरा सेट हमने कर दिया है। और जो लोटा में हमने पानी लेकर आए थे छठ घाट से ही, वो लोटा में मैंने यहाँ पे पानी रख दिया है। और यहाँ पे जो हम पूजा करके आते हैं, मैं आपको बता दूँ तो कभी भी पूजा करके आने के बाद में हम जो छठ घाट से स्पेशली हम जब आते हैं तो कभी पैर नहीं धोना चाहिए, वैसे ही हमें बैठना चाहिए। तो मैंने यहाँ पे जो है मेरा आप कुछ देर पहले देखा होगा मेरे थोड़ा पैर में मिट्टी मिट्टी कीचड़ लगा हुआ है, क्योंकि थोड़ा छठ करके आए थे तो हमने यहाँ पे बैठे हुए हैं पूजा करें। और जो यहाँ पे जो है हमारा जोत जल गया है, चौमुखी जो चार मुख वाला जो जोत है वो पहले सबसे पहले हम उसी को जलाना होता है, बाकी सब धीरे धीरे हम जलाते हैं। फिर जब यहाँ पे हम कोसी भर लेते हैं तो फिर इसके पास में हम सारे जितने हम फल पूजा में हमने फल लेके गए थे छठ घाटे, फिर एक एक्स्ट्रा एक एक जोड़ी हम यहाँ पे भी फल रखते हैं पूजा करने के लिए, ये अलग रखते हैं कोसी के लिए। और छठ जो हम वहाँ पे अर्घ देते हैं वो अलग होता है। तो ये हम लोग यहाँ कोसी के लिए अलग निकालते हैं, तो वो हम यहाँ पे रखेंगे सारे फल। और फल में जितने सीजन वाले फल होते हैं वो सब होता है, नारियल हो गया, सेब, जितने सारे फल हम पूजा में करते हैं वो उसकी अगर वीडियो बोलेंगे तो मैं बताऊंगी कि क्या क्या फल होता है। अगर आप लोगों को ऐसी वीडियो चाहिए तो मैं आगे आप लोगों को बताऊंगी कौन कौन सा फल लगता है छठी मैया में। और जैसे मैंने बताया कि सीजन वाले जितने फल होते हैं वो सब होते हैं। और यहाँ पे हम कोशिश करते हैं कि जितना मतलब फल हो सकता है कम से कम एक एक भी फल रखते हैं, क्योंकि जब हम इस कोसी को ना हम शाम को भरते हैं, आंगन में छठ करके आते हैं तब भरते हैं। और फिर सुबह में दूसरे दिन भी हम सुबह के चार बजे हमारा कोसी फिर हम जहाँ छठ घाट हमारा होता है, घाट पे पूजा करते हैं, वहाँ लेके जाते हैं। तो यहाँ देखिए हम सारे फल जो है यहाँ पे हम रख रहे हैं। और ये देखिए ये सारे फल है, केला हो गया, नींबू हो गया, गागल हो गया, गागल जो बड़ा वाला नींबू होता है ना हम उसको गागल बोलते हैं, नारियल हो गया, सब कुछ रखेंगे, लेकिन एक एक ही रखेंगे, क्योंकि जो टोकरी में है ना, टोकरी में फिर बहुत जब भारी मतलब भारी हो जाता है, इसलिए हम कोशिश करते हैं कि कम से कम रहे। और इसको सर पे लेके जाना होता है टोकरी को, तो ज़्यादा भारी ना हो जाए, और साथ में अपना कोशी तो होता ही है, तो ये इसलिए हम कोशिश ऐसे करते हैं। तो आप लोगों को भी मतलब ऐसे अगर कोसी भरना है तो आप लोग को भी ऐसे ही करना कीजिएगा। तो फ्रेंड्स मैंने पहले भी आप लोगों के साथ ये ब्लॉग जो कोसी का था मैंने वीडियो शेयर किया था, लेकिन उस पर थोड़ी डबल आवाज़ थी, इसीलिए मैंने फिर से मैंने इस वीडियो का आप लोगों के साथ फिर से शेयर कर रही हूँ, क्योंकि उसमें मुझे एक दो मुझे कमेंट आए कि उसमें आवाज़ साफ़ नहीं आ रहा है, थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है। तो मैंने बोला कि चलो मैं दोबारा से डाल देती हूँ, किसी को मेरी इस कोसी का जो कैसे भरते उसकी विधि जो है किसी को हेल्प मिल जाएगी। तो इसलिए मैंने ये आप लोगों के साथ वीडियो जो है कोसी वाली मैंने फिर से शेयर किया है। तो ये देखिए कोसी भरने के बाद में कितना अच्छा जगमग मेरे आंगन कर रहे हैं। और सही मेरे जो फैमिली है पूरी ज्वाइंट फैमिली है, तो चार चार कोसी हमने भरा था, सो आप देख ही सकते हैं। तो ये जो कोसी हमारा तो अभी हम यहाँ पे पांच बार जो देखिए जैसे मैं कर रही हूँ, उसी पानी को जो हम घाट पर से लाए थे, पांच बार उछरंगना बोलते हैं। पांच बार उछरंग के पानी को हम नीचे जल को अर्पित करेंगे और उसके बाद फिर हम यहाँ से अपना कोसी को यहाँ से उठा लेंगे, अपने टोकरी में हम सजा लेंगे, ताकि दूसरे मॉर्निंग के टाइम में हम फिर से चार बजे, तीन बजे हम घर से निकल जाएंगे और चार बजे जाके वहाँ पे कोसी भरेंगे। तो ऐसे कोसी का जो विधि है हमारे यहाँ ऐसे होता है। और भी जो है बिहार में और भी थोड़ा सा अलग होता होगा, लेकिन हमारे यहाँ ऐसे ही होता है। और प्लीज़ फ्रेंड्स, मैं आप लोगों से यही बोलूँगी कि आप लोगों को ये मेरी अगर वीडियो ये वाली अच्छी लगी कोसी वाली, तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा कुछ आप लोगों को हेल्प मिला, और प्लीज़ लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो ये देखिए जो कोसी है, मैंने यहाँ पे टोकरी में है, हमारा हाथ का बनाया टोकरी बोलते हैं इसको। तो इसमें हमने रख लिया है, नीचे हाथी रखा है, ऊपर कलश रखा है, और फिर हमने नीचे सारे फल उसके साइड साइड में रख के सेट कर दिया जाता है ताकि वो हिले नहीं। सर पे रख के ले जाने के लिए जब हम लेके जाएंगे तो जलते हुए ऐसे ही लेकर जाते हैं। तो फिर इसको ऐसे ही लेकर जाना है। तो नीचे हमने फल रख लिया, उसके ऊपर हमने पूरा दिया सब सेट कर दिया है, और गन्ना जो है हाथ में लेके जाएंगे, फिर वहाँ पे कलश भर देंगे। मैंने वो भी वीडियो में आप लोग के साथ में शेयर की हूँ, आप लोग देखिएगा। तो ये ऐसे करके हमें रख देंगे और फिर उसके बाद में सुबह में लेके हम कहीं कहीं जो है महिलाएं भी जाती है और कहीं कहीं जो है पुरुष है जो सुबह में वो लोग लेके जाते हैं और कोसी भर देते हैं। तो हमारे यहाँ जो है कि महिलाएं नहीं जाती हैं, थोड़ा दूर पड़ता है और थकी हारी रहती हैं, तो घर के जो है पुरुष ही जाते हैं, तो वही करते कोसी भर देते हैं। तो साथ में जो है हमें एक्स्ट्रा दीपक जलाने के लिए वहाँ पे कोसी जब हम भरने जाएंगे सुबह चार बजे, तो घी या तेल हम किसी बोतल में करके दे देते हैं और बत्ती दे देते हैं, वहाँ जाके जलाते हैं। और जब हाँ जब कोसी हम डाला लेकर हम जाते हैं सुबह में ना, तो एक दो ही दिया जलाते हैं, क्योंकि कोई घटना ना हो जाए, कुछ गिर जाता है दिए जलते हुए तो टोकरी उकरी जलने का थोड़ा डर रहता है, इसीलिए एक दो ही जला के लेके जाते हैं, वहाँ जाके फिर जलाते हैं। तो ये मैंने आप लोगों को बताया था कि कोई यहाँ पे थोड़ी सी सावधानी रहे। तो यहाँ पर देखिए मेरे पापा आए हैं लेकर, और बच्चे जो घर के और सारे जितने सदस्य रहेंगे पुरुष वो लेके जाते हैं और वहाँ पर कोसी भरते हैं। तो यहाँ पर सभी आपको पुरुष ही दिखाई देंगे, क्योंकि मतलब दूर भी है और महिलाएं थक जाती हैं, तो ये लोग जाके सुबह में हमारे ऐसे ही होता है। तो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है, ऐसा कुछ नहीं है। तो आप देख सकते हैं सब लोग यहाँ पे कोसी भरा है, सुबह के चार बजे कोसी भरते हैं और फिर रात को हम शाम को भी कोसी भरते हैं। तो दो बार हम कोसी हमारा भराता है छठ के टाइम में। हाँ, जब सुबह में जब कोसी भरते हैं तो वहाँ एक और विधि होती है, और जो हमने यहाँ पे कलश और हाथी जो रखा था, तो उसमें से जो हाथी है, हाथी को निकाल के और हम पानी में डालते हैं। जो भी आप नदी तालाब पोखर जहाँ भी करते हैं, तो पानी के अंदर में हम उसको रख के चले आते हैं। तो बोलते हैं कि हाथी जो है उसको ठंडा करना चाहिए और इसीलिए पानी के अंदर, जल के अंदर में उसको रखते हैं ठंडा करने के लिए। हो सकता है कि पहले मुझे इसके बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है, जैसे कि बोलते हैं कि हाथी को ठंड पानी पसंद है तो इसलिए रखते होंगे, तो इसीलिए वहाँ पे डाल के जाते हैं। और सुबह के टाइम जब हम छठ करने दोबारा जब सुबह वाला जाते हैं ना, जब अर्घ टाइम, तो उस समय अगर किसी को पसंद आता है, किसी बच्चे को पसंद आता है तो पानी से निकाल के लोग प्रसाद के रूप में भी लेकर आते हैं। तो फ्रेंड्स इसके साथ मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। और अब बहुत ही जल्द छठ आने वाली है। आप सबको जय छठी मैया। आप सबको आने वाली छठ की ढेर सारी शुभकामनाएं।